हेलो, नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, अध्याय दो, लालच बुरी बला। आज हम क्या करेंगे, इसका दूसरा भाग करेंगे। आधा हमने पढ़ लिया, आज आधा और पढ़ेंगे। पेज नंबर है आठ। यहाँ यहाँ तक हमने कर लिया था। एक सौ मुहरें, तुम सचमुच कोई भले आदमी हो। ये कौन कहता है बूढ़े आदमी को? ये इस लड़के का पिता मोहन है, वो कहता है, मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ। कितनी दूर है तुम्हारा घर? ये मोहन कहता है ये बात बूढ़े आदमी को। हज़ार कोस हो तो भी मैं सौ मोहरों के लिए वहाँ तक चल सकता हूँ। मोहन खुशी से पागल हो रहा था। अरे भाई, हज़ार कोस की नौबत नहीं आएगी, बस तीन कोस ही चलना होगा, बूढ़े आदमी ने जवाब दिया। किसको दिया? मोहन को दिया। मोहन ने बूढ़े आदमी को वह सोने की मुहर लौटा दी और फिर वह उसके पीछे पीछे चलने लगा। मोहन चला जा रहा था, उसके मन में खुशी के लड्डू फूट रहे थे। चलते चलते वे नगर में राजा के महल के पास पहुँच गए थे। बूढ़ा, बूढ़े आदमी को महल के सिंह द्वार की ओर जाते देख मोहन ने पूछा, तुम उधर क्यों जा रहे हो? यह तो राजा का महल है। हाँ हाँ ये मेरा ही घर है, बूढ़े ने कहा। मोहन ने चौंक कर ध्यान से बूढ़े की ओर देखा, वह एकदम पहचान गया। बूढ़ा और कोई नहीं, नगरी का राजा ही था। मोहन को काटो तो खून नहीं, उसके मुँह से शब्द नहीं निकल रहे थे। यह देखकर राजा ने नम्रता से कहा, गाने में कोयल को भी मात देने वाली लड़की के पिता, तेरी बेटी के गाने से मुझे दो पल के लिए आनंद आया। इसके बदले में सौ मोहरा का वायदा करके क्या मैंने तुम्हें घड़ी भर का आनंद नहीं दिया? खुशी के बाद तुम्हारे लालच से मुझको निराशा हुई और यह उचित ही है कि तुम्हें भी खुशी के बाद निराशा मिले। अब जाओ, निकल जाओ यहाँ से। अपना सा मुँह लेकर मोहन को वापस लौटना पड़ा। इसकी शिक्षा क्या है? लालच करने वाले को अंत में क्या है? पछताना ही पड़ता है। इसलिए हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।